Be aware, be happy and be healthy. मैं doctor Santosh Kumar, professor of urology हूँ, एक प्रीमियर हेल्थ इंस्टीट्यूट PGI Chandigarh में। Kidney का कैंसर, प्रोस्टेट का कैंसर, bladder का कैंसर, kidney stone, kidney में रुकावट, प्रोस्टेट में रुकावट, प्रोस्टेट की कैंसर और मेल सेक्स प्रॉब्लम का मैं इलाज करता हूँ। आजकल जो ऑपरेशन होती है तो आपने तो सुना होगा कि दिल में ब्लॉकेज होती है तो Stent लगाते हैं, जो कि काफ़ी कॉस्टली अफेयर्स होता है। उसी तरह kidney में भी Stent लगाने की ज़रूरत होती है। यदि kidney में कोई रुकावट है, चाहे स्टोन की वजह से, चाहे kidney की नली में स्ट्रक्चर की वजह से आपने कोई सर्जरी किया है, तो हीलिंग के लिए भी आपको Stent लगाने की ज़रूरत है। स्टोन की वजह से कोई ऑब्स्ट्रक्शन है तो उसके लिए भी Stent लगाने की ज़रूरत होती है। कभी-कभी kidney ब्लॉक हो जाती है और Stent नीचे से नहीं जाती है तो kidney में छेद करके भी Stent डालनी पड़ती है, पीसीएन डालनी पड़ती है, जिसे, जिसको परक्यूटेनियस नेफ्रोस्टोमी कहते हैं, नेफ्रोस्टोमी ट्यूब कहते हैं, वो बैक साइड से kidney में डालनी पड़ती है। ये सारे Stent टेम्प्रेरी होते हैं। कुछ Stent को सिक्स वीक्स के बाद निकालना पड़ता है, कुछ Stent को तीन महीने के बाद, या स्पेशल Stent सिलिकॉन Stent होते हैं जिसे आप नौ महीने, दस महीने या साल भर के बाद निकालना पड़ता है। लेकिन इन सारे Stent का निकालना बहुत ही ज़रूरत है, नहीं तो ये हार्म भी कर सकता है। ये हमारे Stent के अवेयरनेस का सबसे मुख्य बिंदु ये है कि Stent किसी भी वजह से डाली है तो आप चौकस रहे, चौकन्ना रहे कि आपको ये जो Stent जो डाली गई है उसे निकलवाना है आपके urologist से। दूसरी बिंदु ये है, Stent जो डाली गई है कोई स्टोन के कारण डाली गई है, kidney में नैरोइंग है, या यूपीजे ऑब्स्ट्रक्शन की सर्जरी हुई है, या कोई अन्य तरह की सर्जरी हुई है उसकी वजह से डाली गई है। ये Stent के कुछ सिम्टम्स होते हैं, जैसे ये Stent इरिटेट करती है तो पेशाब थोड़ी महसूस होगी, थोड़ी पेन महसूस होगी, या पेशाब की अर्जेंसी महसूस होगी, या कभी-कभी ऐसा लगेगा कि पेशाब निकल जाने वाला है, कभी-कभी सेक्स के दौरान पेन होगी। तो ये कुछ कॉमन सिम्टम्स है। अर्जेंसी, यूरिन की अर्जेंसी, यूरिन की फ्रीक्वेंसी, यूरिन में पेन, कभी-कभी यूटीआई भी हो सकती है इसके कारण। तो आपको ये अवेयर होना चाहिए कि ये सारे सिम्टम्स हो सकते हैं और इसके लिए कुछ दवा की दवा से ये सारे सिम्टम्स कंट्रोल हो सकते हैं। जब kidney में इधर से बैक पिछले तरह से पीसीएन डालनी होती है, जिसे नेफ्रोस्टोमी कहते हैं, उसमें थोड़ा रिस्क ये होता है कि kidney में बहुत सारी खून की नली है तो कभी-कभी पीसीएन से ब्लड भी आ सकती है।
और कभी खिंच जाने का खतरा रहता है। तो पीसीएन यदि kidney में पस बनी हुई है तो भी kidney में पीसीएन डालनी पड़ सकती है। नीचे बिल्कुल ब्लॉक है, फिर kidney में पीसीएन डालनी पड़ सकती है। Kidney की कोई सर्जरी हुई है, उसके बाद भी पीसीएन या नेफ्रोस्टोमी डालने की ज़रूरत पड़ सकती है। लेकिन इसका केयर ये है कि ये खिंच ना जाए, खींचने से ये निकल जाएगी, फिर दोबारा डालनी पड़ेगी। और ये ब्लॉक ना हो, ब्लॉक होने से यूरिन नहीं आएगा, बाहर लीक करने लगेगी। और इसे चेंज करने की भी ज़रूरत है। यदि नेफ्रोस्टोमी लंबे समय तक रखने की ज़रूरत है तो इसे हर महीने में चेंज करने की ज़रूरत है। यदि सिलिकॉन की नेफ्रोस्टोमी ट्यूब है तो तीन महीने पे भी चेंज कर सकते हैं, बट जनरल नेफ्रोस्टोमी ट्यूब हर तीन महीने पे, हर महीने चेंज करने की ज़रूरत होती है। इसके अलावा आपको ये जानना है कि kidney की जो सर्जरी होती है स्टोन की, तो इस बैक पैसेज से होती है, तो दो या तीन दिनों के लिए नेफ्रोस्टोमी ट्यूब भी कभी-कभी डालते हैं या डालना पड़ता है। ये मस्ट नहीं है, लेकिन कभी-कभी बहुत सारे डॉक्टर डालते हैं। तो ये था हमारा अवेयरनेस प्रोग्राम, kidney में Stent या नेफ्रोस्टोमी ट्यूब क्यों डालते हैं। कभी-कभी कैंसर के कारण नीचे का रास्ता बिल्कुल बंद है, Stent नहीं डाल सकते या कुछ नहीं डाल सकते, तो भी नेफ्रोस्टोमी ट्यूब पीसीएन डालनी पड़ती है, क्योंकि ज़िंदगी तभी चलेगी जब kidney से यूरिन बाहर आता रहेगा, नहीं तो kidney फेलियर हो जाएगी। तो कभी-कभी परमानेंट नेफ्रोस्टोमी पे भी patient को रहना पड़ता है, kidney में ट्यूब डाल के भी ज़िंदगी भर जो ज़िंदगी बची हुई है वो निकालना पड़ता है। तो ये था हमारा छोटा सा वीडियो पीसीएन Stent या नेफ्रोस्टोमी पे। Be aware, be healthy and be happy.